मॉडियूल 6 के इस हिसे में आप सीखेंगे कि वेब नाविगेशन कैसे की जाती है वेब पेज के अंदर बने हाइपर लिंक्स क्या होते है बुक्मार्क्स या फेवरेट्स कैसे बनाए जा सकते है वेब पेज को सेफ और प्रिंट करना भी सीखेंगे एक पेज या स्क्रीन से दूसरे पेज या स्क्रीन पर जाने के प्रोसेस को वेब नाविगेशन कहते हैं आप जानते हैं कि जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो हमारा बुन्यादी मकसद मुक्तलिफ सौफ्टवर्स को ओपन करना और उनमें काम करना होता है मसलन अगर हम टाइपिंग करना चाहते हैं तो उसका मतलूबा प्रोग्राम पहले ओपन करते हैं फिर इसमें टाइपिंग करते हैं बिलकुल इसी तरह अगर हम इंटरनेट के जिरिये मुक्तलिफ इंफिर्मेशन को अक्सेस करना चाहते हैं तो पहले हम इंटरनेट से connect होते हैं और browser को start करते हैं. फिर इसमें URL के जरिये मुक्तले websites को visit करते हैं. आईए इस section में ये सीखते हैं कि URL के जरिये मुक्तले websites को कैसे visit करते हैं. Opening our website. इसका तरीका ये है कि पहले हमें उस website का URL मालूम होना चाहिए, जिसको visit करना है, याद रहे कि हम पिछले lesson में बता चुके हैं कि किसी website के URL को browser के address बार में टाइप करते हैं. इस वक्त हमारे सामने ये Internet Explorer 11 का browser open है. हम इस browser के address बार में ये URL टाइप करते हैं और फिर enter key को दबाते हैं. ये देखी, जब वेब पेज मुकमल तोर पर open हो गया, तो हमें browser में इस तरह से नजर आ रहा है. इस section में हम browser में backward और forward मूव करना सीखेंगे. लेगिन पहले हम एक मिसाल के जिरिये ये सीखेंगे कि backward और forward से क्या मुराद है. जब हम एक किताब को पढ़ते हैं और हम उसके अगले या पिछले सफाहत पर बहुत आसानी से जा सकते हैं, इसके लिए हम इस किताब के सफाहत को आगे या पीछे पलटते हैं. बिलकुल उसी तरह हम एक ब्राउजर में मुक्तलिफ साइट्स को विजिट करते हैं, तो हम अगली या पिछली वेब साइट्स पर backward या forward बटन के जिरिये जा सकते हैं. आईए, अब हम ब्राउजर में backward मूफ करना सीखते हैं. आपको इस वक्त इंटरनेट एक्स्प्लोरर का ब्राउजर नजर आ रहा है. आप देख रहे हैं कि एड्रिस बार के साथ बाइं तरफ, बैक और फावर्ड के बटन का कलर टिम है. यानि, अभी हम इनको इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि हमने अभी किसी वेबसाइट को विजिट नहीं किया. ये बटन उस वक्त इस्तेमाल होंगे, जब हम एक से ज्यादा वेबसाइट को विजिट करेंगे. लहाज़ा आएए, सबसे पहले हम वर्चुल युनिवर्सिटी की वेबसाइट को ओपन करते हैं. वर्चुल युनिवर्सिटी की वेबसाइट को ओपन करने के बाद हम, एड्रेस बार में www.hec.gov.pk को टाइप करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं. हमारे सामने, Higher Education Commission की वेबसाइट खुल गई है. अब हम यहाँ से जीमेल की वेबसाइट को ओपन करते हैं. इसके लिए दुबारा, एड्रेस बार में www.gmail.com टाइप करके एंटर को प्रेस करते हैं. और ये देखें, जीमेल की वेबसाइट ओपन हो गई है. यानि हमने इस सेशन में Virtual University, HEC, फिर जीमेल की साइट को विजिट किया है. आप देख रहे हैं कि इस वक्त हमें जीमेल का वेब पेज नजर आ रहा है. आप ये भी देख रहे हैं कि Back का बटन अब नुमाया हो गया है. लेकिन Forward का बटन अभी भी Dim है. Forward का बटन उस वक्त एक्सेस हो सकेगा जब हम Back बटन को इस्तमाल करेंगे. लिहाज़ा हम Back बटन पर क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि हमें अब HEC का पेज नजर आ रहा है, जिसको हमने जीमेल से पहले विजिट किया था. आपने ये भी नोट किया होगा कि अब Forward का बटन नुमाया हो गया है. आएए, अब Forward के बटन पर क्लिक करते हैं. ये देखें, जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं, तो हमें अगला पेज यानी जीमेल डॉट कॉम नजर आ रहा है. हमने Forward और Back के बटन्स को इस्तेमाल तो कर लिया है. अब हम ये चाहते हैं कि यहां से हम Direct Virtual University के पेज़ पर चले जाएं. ऐसा करने के लिए हम Address Bar में बने इस चोटे से एरो पर क्लिक करते हैं. ये देखें, अब हमें इस लिस्ट में विजिट किये हुए पेज़ के लिस्ट नजर आ रही है. हम यहां से Direct किसी पेज़ पर जाने के लिए किसी URL पर क्लिक कर सकते हैं. इस वक्त हम Virtual University पर क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि अब हमें Virtual University का पेज़ नजर आ रहा है. इसी तरह, अब हम यहां से Direct आखरी विजिट किये हुए पेज़ जीमेल पर जाना चाहते हैं. इसके लिए हम दोबारा इस arrow को क्लिक करते हैं. फिर इस लिस्ट में से जीमेल डॉट कॉम पर क्लिक करते हैं. अब आपको स्क्रीन पर जीमेल का पेज़ नजर आ रहा है. आप Forward, Back और Home पेज़ पर जाने के लिए View Menu की Go To Option भी इस्तेमाल कर सकते हैं. Go To Menu के लास्ट में आपको Visited Web Pages के नाम दिखाई दे रहे हैं. आप इन में से किसी पर क्लिक करके मतलूबा वेब पेज़ पर डारेक्ट भी जा सकते हैं. इसके अलावा आप Keyboard की Alt प्लस Left Arrow की को प्रेस करके Back और Keyboard की Alt प्लस Right Arrow की को प्रेस करके Forward में जा सकते हैं. और Home पेज़ पर जाने के लिए Alt प्लस Home की Keys को प्रेस करें. Hypertext Link Hypertext की टर्म को सबसे पहले टेड निलसन ने अपनी किताब में डिफाइन किया. इसके मुताबिक Hypertext एक Non-Sequential Writing है यानि इसमें Text को एक Sequence या तर्तीब से नहीं लिखा जाता, बलखे इसमें Information को एक Non-Sequential Order में प्रेसेंट किया जाता है. इसमें एक पेज दूसरे बहुत से Pages से Connected होता है. इन Non-Sequential Pages को आपस में Connect करने के लिए Links Create किये जाते हैं. लिंक्स एक पेज के Word, Picture या किसी भी Object पर Selectable Connection होते हैं. जब इन पर Mouse से क्लिक किया जाता है, तो इस Links से Connected Page ओपन हो जाता है. ऐसे Links को Hypertext Links कहा जाता है. यानि Hypertext Links किसी वेब पेज के ऐसे Elements होते हैं, जिन पर क्लिक किया जाता है, तो वो किसी और वेब पेज या वेब साइट पर ले जाते हैं. जब Pictures, Graphics, Audio और Video और वीडियो वगेरा पर Links बनाए जाएं, तो इसको Hyper Links के अलावा Hyper Media Links भी कहा जाता है. जब आप वेब पेजिस को विजिट करते हैं, तो इन में मुख्तलिफ किसम के Hyper Links बने होते हैं. बाज Links Underline होते हैं. बाज का Color डिफरेंट होता है. इन Links में एक चीज़ कॉमन है, वो ये, कि जब किसी Link पर Mouse Pointer को ले जाते हैं, तो Mouse Pointer की शेप तबदील हो जाती है. आइए इसको एक मिसाल से सीखते हैं. आपको इस वक्त ये तीन पिक्चर्स नजर आ रही हैं. आइए, इन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इन में से कौन सी पिक्चर Hyper Link है. ये देखें, जब हम Mouse Pointer को पहली पिक्चर पर ले गए हैं, तो Mouse Pointer की शेप तबदील नहीं हुई, यानि ये Hyper Link नहीं है. इसी तरह जब हम mouse pointer को दूसरी picture पर ले गए तो भी mouse pointer की shape तबदील नहीं हुई यानि ये भी hyperlink नहीं है लेकिन आप देख रहे हैं कि जब हम mouse pointer को तीसरी picture पर ले गए है तो mouse pointer की shape तबदील हो गई है यानि ये hyperlink है इस पर click करने से एक और page open हो गया है ज्यादतार links हमें किसी web page पर ले जाते हैं ताहम बाज ऐसे links भी होते हैं जिनको जब activate किया जाए तो वो किसी file को download करते हैं कुछ ऐसे links भी होते हैं जिनको click करने से कोई multimedia file play होती है जिसमें online, music, video वगएरा शामिल है किसी भी web page में तीन तरह के links होते हैं as text, as image maps, as picture टेक्स्ट पर link दिखाने के लिए इनको highlight किया जाता है और इनका रंग भी मुख्तलिफ होता है मसलन, इस web page में ये text links हैं पाज उकात कोई picture भी link के तौर पर इस्तमाल होती है मसलन, इस web page में ये picture links हैं जब इन पर क्लिक किया जाएगा, तो relevant page open होगा इमिज मैप एक single picture होती है लेकिन इसमें एक से ज्यादा links बने होते हैं इस पर क्लिक करके हम इस image से connected मुख्तलिफ links को open कर सकते हैं जब हम browser में किसी link को activate करते हैं तो इस link से connected page ज्यादा तर इसी window में open होता है लेकिन ऐसा भी मुम्किन है कि किसी link को एक नई window में activate करें आईए इसे सीखते हैं इस वक्त हमने browser में Wikipedia का page open किया है हम इसके feature content से connected page को एक नई window में open करते हैं इसके लिए पहले हम mouse pointer को बाएं तरफ मौजूद feature content के link पर ले जाते हैं फिर इस पर right click करते हैं अब हम open in new window पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि feature content का page एक नई window में open हो गया है इसके इलावा ये भी पता चल रहा है कि Wikipedia का main page भी open है इसके इलावा अगर आप एक ही window में इस link को open करना चाहते हैं तो इस link पर right click करें और open in new tab की option पर click करें ये देखें feature article का page पहले वाली tab के साथ दूसरी tab में open हो गया है इस से same window ही में एक और tab का इजाफा हो जाता है और navigation बहुत ज्यादा आसान हो जाती है जैसा कि आप देख रहे हैं बुक्मार्क जो हमें पसंद आती हैं और हम उन websites को visit करना चाहते हैं ऐसा करने के लिए किताब की बुक्मार्क की थरा browser भी हमें ये सहूलत मुहया करते हैं कि हम अपने पसंदीदा web pages की list का record रखें ताके उन pages को दुबारा open करने में असानी हो कुछ web browsers में इनका नाम bookmarks है और कुछ में इनको favorites कहा जाता है मसलन, Netscape और Google Chrome के navigator में उनको bookmark कहा जाता है और Internet Explorer के browser में इनको favorites कहा जाता है इस module में हम इन web pages के लिए favorites की term इस्तमाल करेंगे आए सबसे पहले ये सीखते हैं कि किसी web page को favorites की list में कैसे add करते हैं सबसे पहले हम browser को open करते हैं फिर इसमें उस page को open करते हैं जिसको हमने favorite बनाना है हम virtual university की website को favorites की list में add करना चाहते हैं लहाजा पहले virtual university की site को browser में open करते हैं इसके बाद हम menu bar से favorites को click करते हैं और हमारे सामने जो menu ओपन हुआ है, उसमें Add to Favorites पर क्लिक करते हैं. अब हमें ये Dialog Box नजर आ रहा है. हम इसमें Name के Box में Virtual University of Pakistan में Off Pakistan को Delete करते हैं. यानि Favorites की लिस्ट में हम इसका नाम Virtual University रखना चाहते हैं. इसके बाद हम Add के बटन को प्रेस करते हैं. लीजिये, हमने Favorites की लिस्ट में एक Website Add कर ली है. आएए, अब हम ये देखते हैं कि क्या वाकई Favorites की लिस्ट में Website Add हुई है या नहीं. इसको चेक करने के लिए हम Favorites के Menu को दुबारा Open करते हैं. इसके लास्ट में देखने से ये पता चल रहा है कि Virtual University की Website Favorites की लिस्ट में Add हो गई है. आए, हम ये देखते हैं कि अगर हम Browser को Close करके दुबारा Open करें, तो Favorites की लिस्ट में Add की गई Websites Save होती हैं या नहीं? इसके लिए हम पहले Browser को Close करते हैं, फिर हम बताएगे तरीके के मताबिक Browser को दुबारा Open करते हैं. फिर हम Menu Bar में से Favorites के Menu को Open करते हैं. आप देख रहे हैं कि इसमें Virtual University का वेब पेज सेवड है. हमने Favorites की लिस्ट में वेब पेजिस एड़ करना तो सीख लिया है. आईए, अब हम ये सीखते हैं कि Favorites की लिस्ट में वेब पेजिस की तादाद बहुत ज़्यादा हो जाए तो इसको Organize कैसे करते हैं? इस सेक्शन में Favorite की लिस्ट को Organize करने के लिए हम Folder Create करने का तरीका सीखते हैं. इसके लिए सबसे पहले हम Favorites के Menu को Open करते हैं. फिर इसकी Option, Organize Favorites पर क्लिक करते हैं. हमारे सामने ये Dialog Box ओपन हो गया है. इसमें नए Folder को Create करने के लिए हम New Folder को क्लिक करते हैं. ये देखें, New Folder के नाम से एक आइकॉन इस Dialog Box की Main Window में फॉरण क्रियेट हो गया है. इसको आप अपनी मर्जी से कोई भी नाम दे सकते हैं. हम इसमें Folder के नाम के लिए FV Page List टाइप करते हैं. फिर हम Enter की को प्रेस करते हैं. आप देख रहे हैं कि FV Page List के नाम से एक फॉल्डर क्रियेट हो गया है. आखिर में हम Close के बटन पर क्लिक करते हैं. लीजिए, हमने निया फोल्डर तो क्रियेट कर लिया है. आएए, इसमें Web Pages एड करना सीखते हैं. इस वक्त हमने Yahoo.com का पेज ओपन किया हुआ है. इसको हम Favorites के FV Page List के फोल्डर में सेव करना चाहते हैं. ऐसा करने के लिए हम Favorites के menu को ओपन करते हैं. फिर इस menu की पहली option Add to Favorites पर क्लिक करते हैं. हमारे सामने ये Dialog Box ओपन हो गया है. इसमें Name के साथ बने Box में जो Web Page ओपन है, उसका नाम यानि Yahoo लिखा हुआ नजर आ रहा है. इसके बाद हम Create In की विंडो में FV Page List के फोल्डर पर क्लिक करते हैं. इसके बाद हम Add के बटन को क्लिक करते हैं. लीजिए, याहू का वेब पेज Favorites में Add हो गया है. इसको कन्फर्म करने के लिए हम Favorites के मेन्यू को दुबारा खोलते हैं. लेकिन ये क्या? याहू का पेज तो इस मेन्यू में कहीं नजर नहीं आ रहा है? अलबता, FV Page List के फोल्डर के साथ एक एरो नजर आ रहा है. आईए, इस पर माउस पॉइंटर लेकर जाते हैं. जैसे ही हम माउस पॉइंटर को FV Page List के फोल्डर पर ले गए हैं, आप देख रहे हैं कि इसके सब मेन्यू में याहू का शॉर्टकट आइकॉन नजर आ रहा है. ये इस बज़ा से है क्योंकि हमने याहू को FV Page List के फोल्डर में एड़ किया था. लहाज़ा वो हमें अलहदा से नजर नहीं आया. हम इसको क्लिक करके बहुत आसानी से इन वेब पेजिस को ओपन कर सकते हैं. डिलीट फेवरेट्स जब हमें फेवरेट्स की लिस्ट में से कुछ वेब पेजिस की जरूरत नहीं रहती, तो ऐसा भी मुम्किन है कि हम फाल्तू और गेर ज़रूरी फेवरेट्स और फोल्डर्स को जब चाहें डिलीट भी कर सकते हैं. आएए इसको सीखते हैं. इस वक्त हमने इंटरनेट एक्स्प्लोरर के ब्राउजर को ओपन किया हुआ है. इसमें हम पहले फेवरेट्स के मैनियो को ओपन करते हैं और फिर इसमें ओर्गनाईज फेवरेट्स पर क्लिक करते हैं. हमारे सामने Organize Favorites का Dialog Box ओपन हो गया है हमें इसमें जो विंडो नजर आ रही है इसमें से हमने पहले वो पेज सेलेक्ट करना है जिसको डिलीट करना है हम यहां से Virtual University को सेलेक्ट करते हैं इसके बाद इन चार बटन्स में से डिलीट के बटन पर क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं कि वी यू का वेब पेज फेवरिट की लिस्ट में से डिलीट हो गया है और अब नजर नहीं आ रहा इसी तरह हम वेब पेज को डिलीट करने के बाद FV पेज लिस्ट को भी डिलीट कर सकते हैं इसके लिए हम FV page list के folder को select करते हैं. फिर delete की option पर click करते हैं. हमें ये message नजर आ रहा है. इसका मतलब है कि वाकई हम favorites के folder और उसके अंदर saved web pages को delete करना चाहते हैं. अब हम अगर delete या yes के button को press कर दें, तो folder delete हो जाएगा. लेकिन फिलहाल हम इसको delete नहीं करते. हम organize favorites के dialogue box को close करने के लिए close के button को click करते हैं. Favorite Bar Favorites के साथ आप जबरदस काम ये कर सकते हैं, कि अपने आम या बहुत ज़्यादा इस्तमाल होने वाले web pages को menu bar के इलावा नई बार में देख सकते हैं. ताकि किसी भी website को बहासानी single click से open कर सकें. ऐसी बार को favorite बार कहते हैं, यानि आप अपने favorites को अपने browser के tool bar में दिखाने के लिए उनके shortcut create कर सकते हैं. इसका ये फाइदा होगा कि आप जैसे ही उन icons पर click करेंगे, तो आपके सामने वो web page फॉरण open हो जाएगा. आईए इसे सीखते हैं. आप favorite web pages के shortcut icons तमाम browsers में create कर सकते हैं. हम इस वर्ग इंटरनेट explorer 11 के browser को इस्तमाल करेंगे. सबसे पहले हम favorite bar को अपनी toolbar में लाने के लिए view पर click करते हैं. अब अपने mouse pointer को toolbar के उपर लाते हैं. अब जो list open हुई है, उसमें से favorite bar पर click करते हैं. तो ये देखें, अब हमें toolbar में favorite bar भी नज़र आ रही है. इस वक्त हमने virtual university की website को open किया हुआ है. आईए, इसको links के favorite bar में add करते हैं. इस दफ़ा हम favorites के menu को open करते हैं, फिर इसमें add to favorite bar की option पर click करते हैं. अब आप देख रहे हैं कि favorite bar में view के shortcut का भी इजाफा हो गया है. यानि हम view की website को favorite bar से भी open कर सकते हैं. हम favorites की list को organize folder के dialogue box में देखने के इलावा, ऐसा भी कर सकते हैं कि उन्हें browser की screen में left side पर देख सकें. आईए, इसे सीखते हैं. इस वक्त आपके सामने favorites का icon नज़र आ रहा है. आईए, इस पर click करते हैं और देखते हैं कि इसका क्या मतलब है. ये देखें, जैसे ही हम इस पर click करते हैं तो हमें एक window नज़र आ रही है. इसे explorer bar कहते हैं. इस वक्त explorer bar की heading में add to favorites लिखा हुआ है और नीचे favorites की tab में web pages की list नज़र आ रही है. हम यहां से भी favorite web pages को add और organize कर सकते हैं. लेकिन इससे पहले हम इस explorer bar को मुस्तकिल तौर पर यहां set करते हैं. इसके लिए हम यहां इस icon पर click करते हैं. तो देखिए, यह बार screen के अंदर ही set हो गई है. और screen अब दो हिस्सों में तक्सीम हो गई है. दाएं हिस्से में website के content नज़र आ रहे हैं. जबके बाएं तरफ explorer bar नज़र आ रही है. हम mouse arrow की मदद से इस screen के area को कम या ज्यादा कर सकते हैं. जैसा कि आप देख रहे हैं. अगर हम यहां से किसी page के icon पर click करते हैं, तो वो page open हो जाएगा. मसलन, हम इस folder पर click करते हैं, फिर इसके बाद इस web page के icon पर click करते हैं. आप देख रहे हैं कि अब हमें उस web page के contents नज़र आ रहे हैं, जिस पर हमने click किया था. इस explorer बार को close करने के लिए हम add to favorites की headings के साथ बने cross के button पर click करते हैं. डुप्लिकेटिंग वेब पेज डेटा. इस section में हम web pages के text, image, data वगेरा को duplicate करना सीखते हैं. डुप्लिकेट का मतलब होता है किसी same information को एक से ज़्यादा जगा पर देखना, जिस तरह Microsoft Word में हम copy और paste की option से एक information को एक से ज़्यादा जगों पर देखते हैं. बिल्कुल उसी तरह हम web page के text, data, image या URL को किसी भी program, मसलन word या Excel में duplicate कर सकते हैं. सबसे पहले हम ये सीखते हैं कि अगर हमें web page का text data किसी और document में duplicate करना हो, तो वो कैसे करते हैं? बास उकात हम किसी topic के बारे में notes बना रहे होते हैं, या किसी topic को present करने के लिए उससे related information ढून रहे होते हैं. अगर ये information हमें किसी web page में से मिल जाती है, तो हम ये चाहते हैं कि हम इस information को web page से अपने document में copy कर लें. आएए, इसका तरीका सीखते हैं. इस वक्त हमें ये web page नजर आ रहा है. हम इसके data को copy करके Microsoft Word में paste करना चाहते हैं. इसका तरीका ये है कि सबसे पहले हम इस web page के text data को copy करने के लिए mouse की मदद से इसे select करते हैं. फिर हम edit menu को open करते हैं. इसमें से copy की option को select करते हैं. लीजे, हमारा selected text clipboard में save हो गया है. इसके बाद हम target location के बारे में बताते हैं. यानि हम ये बताते हैं कि इस data को कहा duplicate करना है. इसके लिए पहले हम Microsoft Word को open करते हैं. अब हमें Word की screen नज़र आ रही है. इसमें हम home की tab से paste की option पर click करते हैं. आप देख रहे हैं कि वेब पेज का selected data Microsoft Word में कितनी आसानी से copy हो गया है. Saving Webpage Image जिस तरह हमने Webpage के text data को एक जगा से दूसरी जगा कॉपी किया, बिल्कुल इसी तरह हम Webpages के images को भी copy और paste कर सकते हैं. इसके लिए सबसे पहले हम अपने मतलूबा page को open करते हैं. इसके बाद इस image पर mouse से right click करते हैं, जिसको copy करना है. और सब menu में से copy की option पर click करते हैं. Copy की option पर click करने से selected image अब clipboard में save हो गया है. अब हमें पहले की तरह इस image को document में paste करना है. इसके लिए हम फिर से paste की option पर click करते हैं. आप देख रहे हैं कि हमने Webpage की image को एक document में copy और paste कर लिया है. Saving as a file हमने एक Webpage की text और images को एक document में paste करना तो सीख लिया है. आईए, अब हम ये देखते हैं कि किसी Webpage की graphics या images को एक file की सूरत में कैसे save करते हैं. इसका तरीका ये है कि सबसे पहले हम browser स्टार्ट करने के बाद अपने मतलूबा Webpage को open करते हैं. हम इस image को file में save करना चाहते हैं. इसके लिए हम इस image पर right click करते हैं. हमारे सामने ये sub-menu open हो गया है. इसमें से हम Save Picture As की option पर click करते हैं. अब हमें ये dialogue box नजर आ रहा है. यहां हम बाएं तरफ navigation pan से इसको save करने की location को select करते हैं. इसके लिए हम pictures के folder को select कर रहे हैं. अब file name के सामने इसका नाम type करते हैं. इसके बाद save as type के सामने जो format selected है, हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं. और फिर save के button को press कर देते हैं. हमने graphic image को save तो कर लिया है. अब हम इस file को open करके देखते हैं. इसके लिए पहले हम picture folder को open करते हैं. इस folder में अपनी मतलूबा file पर double click करते हैं. तो ये देखें, वही picture अब हमारे सामने open हो गई है. इस section में हम मुख्तलिफ files को download करना सीखते हैं. Download से मुराद एक remote computer के data को अपने computer में transfer करना है. या इंटरनेट के जरिये किसी file को अपने computer में transfer करना है. आईए, सबसे पहले किसी text file को अपने computer में download करना सीखते हैं. इसके लिए पहले हम इस website को open करते हैं, जिससे हमने file को download करना है. वेबसाइट को open करने के बाद, हम इस file पर right click करते हैं, जिसको हमने download करना है. हमें ये menu दिखाई दे रहा है. इसमें से हम save target as की option पर click करते हैं, जिससे हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है. हम इसमें से कोई file name type करते हैं, इसके बाद बाएं तरफ से document का folder select करते हैं. फिर हम save के बटन पर click करते हैं. इस तरह से हम किसी audio या video file को भी download कर सकते हैं. Saving a complete web page अगर आप किसी website को offline देखना चाहते हैं, यानि कि अगर आप internet से connected नहीं हैं, और आप virtual university की site देखना चाहते हैं, तो आपको virtual university के web page को save करना होगा. इसके लिए menu bar में file पर click करें और फिर save as पर click करें. अब आप एक save web page का dialogue box देख रहे हैं. इसमें file name के सामने file का नाम दें और जहां आप इस file को save करना चाहते हैं, इसका पाच दें. और अब save का button दबाएं. यूँ आपका page save हो गया. अब आप कभी भी इस page को देख सकते हैं. printing web page आइए, इस section में हम web pages को print करना सीखते हैं. जब हम web pages को print करते हैं, तो हमें कुछ मसाइल का सामना करना पड़ता है. आइए, पहले इनको discuss करते हैं. बाज web pages ऐसे होते हैं, जिनकी width एक सफ़े की width से ज्यादा होती है. ऐसे pages को print किया जाए, तो पूरा web page प्रिंट नहीं होता. इस तरह के web pages को print करने का तरीका ये है, कि पहले इन web pages को हम save करते हैं, और फिर इनको print करते हैं. इसके अलावा, simple printing में, web pages का color data, black and white, नज़र आता है. इसकी वज़ा से, इन pages का मकसद वाज़ नहीं होता. कलर प्रिंट लिया जाए, आपको इस वगत एक web page नज़र आ रहा है. आए, इसको print करना सीखते हैं. सबसे पहले हम file menu को open करते हैं, और इसमे page setup की option पर click करते हैं. ये देखें, हमारे सामने page setup का dialogue box open हो गया है. इसमें पहला section paper option का है. हम page size की drop-down list को open करके, इस list में से मतलूबा paper size को select कर सकते हैं. इसमें पहले सी ही letter size selected है. हम इसी को select रहने देते हैं. इसके नीचे दो और options हैं. इसमें हम web page को portrait या landscape style में print कर सकते हैं. इसके दाएं तरफ margins के section में हम page के right, left, top, bottom, margins को set कर सकते हैं. इसी dialogue box से हम web pages के header और footer भी set कर सकते हैं. header हमें web page के top पर नज़र आता है और footer हमें हर page के bottom पर नज़र आता है. हम web pages के header और footer में title, url, page number और date की option select कर सकते हैं. इसके नीचे change font का button है, जिस पर click करके हम font, font style, size और color को तबदील कर सकते हैं. फिलहाल हम इसे cancel करके OK का button प्रेस करते हैं. वेब पेज का direct print लेने से पहले बेहतर है के इनका preview कर लिया जाए. प्रिंट प्रिव्यू की option से हम web page को print करने से पहले देख सकते हैं कि वो page पर किस तरह से नज़र आएगा. आए, एक web page को print preview mode में देखना सीखते हैं. इसका तरीका ये है के पहले हम file menu को open करते हैं. फिर इसमें print preview की option पर click करते हैं. हमें web page अब print preview mode में नज़र आ रहा है. हम इस mode में रहते हुए web page की printing option में कोई तबदीली नहीं कर सकते. अलबता, टूल बार के जरिए यहां से print का view तबदील करके देख सकते हैं कि print किस तरह का आएगा. इसके इलाबा, नीचे इन buttons के जरिए अगले या पिछले web pages को देख सकते हैं. प्रिंट प्रिव्यू से वापैस नॉर्मल मोड में आने के लिए हम cross के button पर click करते हैं. अब इस web page को print करने के लिए पहले हम file menu पर click करते हैं, फिर इसमें से print की option पर click करते हैं. सबसे पहले, select printer का section है. यहां हमें वो printer नज़र आ रहा है, जो हमारे computer से attached है. हम इसी को selected रहने देते हैं. अगला section इसमें page range का है. इस वक्त इसमें all की option मुन्तखिब है, यानि इस वक्त अगर print लिया जाएगा, तो तमाम pages का print निकलेगा. Page range में अगली option selected की है. इसकी मदद से हम web page के selected portion को print कर सकते हैं. current page की option से सिर्फ वो page print होता है, जो उस वक्त screen पर नजर आ रहा होता है. ये option उस वक्त काम करती है, जब web page में एक से ज़्यादा pages हो. हम pages की option में कुछ खास pages को print कर सकते हैं. लेकिन हम सिर्फ पहले page को print करना चाहते हैं. इसके लिए हम यहाँ box में number 1 को type करते हैं. इसी dialogue box में एक section number of copies का भी है. यहां से हम web pages की एक से ज़्यादा copies print कर सकते हैं. number of copies को हम up और down arrow को click करके define कर सकते हैं. लीजिए, अब हम web pages का print आउट लेने के लिए इसी dialogue box में से print की option पर click करते हैं. आप देख रहे हैं कि जैसे ही हमने print पर click किया है, web page हमारे computer के साथ attached printer पर print हो रहा है. और यह उस web page के पहले page का print आउट हमें मिल गया है. summary इस lesson में आपने सीखा? कि एक page या screen से दूसरे page या screen पर जाने के process को web navigation कहते हैं. और आपने यह भी सीखा कि navigation कैसे होती है, यानि एक page से कैसे दूसरे page पर जाया जाता है. किसी web page को किस तरह बुक मार्क किया जाता है और favorites को कैसे organize करते हैं. एक web page के text, picture या पूरे website को save करने का तरीका भी सीखा.